अगुद्मानि स्टूडेंट्स अपने जो टॉपिक चल रहा था जो लास्ट वीडियो था उस कल का दू लास्ट वीडियो था उस कल वाले लास्ट वीडियो में अपने डिस्कृशन किया था टॉपिक मिन्रल नूट्रिशन का जो चेप्टर नमबर 12 है आपका क्लास 11th NCRT का तो उसका discussion करें अपने तो ये mineral nutrient है क्या यानि plant को जो essential nutrients चाहिए जो soil से उनको मिलते हैं जाए वो किसी भी method से अब्जोब हो उन सब का बात अपने आगे करते रहेंगे जैसे जैसे वीडियो आएगा वैसे वैसे discussion करेंगे अपने बट जो soil से plant को nutrient बिलेंगे वो nutrient कौन-कौन से है और वो nutrient plant में किस type से important है इसका अपने discussion करेंगे basic सा discussion आप लोगों ने किया था कि mineral nutrition का आप लोग identification जो है mineral nutrient का कैसे कर सकते हैं hydroponics है या फिर vermiculite है या फिर आप लोगों ने सेंड कल्चर वगरा यह लास्ट वीडियो में अपने discussion कर लिया था आज इसका basic सा detail मैं वापीस बता रहा हूं देखें आप लोग तो यह कह रहा है कि mineral nutrition is the study of source mode of absorption distribution and role in metabolism of various inorganic substance यानि जो inorganic substance है वो कहा से तो plant को मिलेंगे यानि उनका source क्या है फिर किस method से वो absorb होते हैं फिर plant body में उनका distribution कैसे होगा कहां पर वो जाएगा और तीसरा point कि उनका metabolism में utility क्या है उनका role क्या है इन सब की detail जो है वो अपने किस में करेंगे mineral nutrition वाले chapter में करने वाले हैं फिर यह बता रहा है कि main source of mineral salt for a plant is soil यानि soil जो है वो as a reservoir work कर रही है as a storage house work कर रही है जहां से plant body को यह mineral nutrient मिलते हैं उसके ज़से बात बात करें कि the minerals are mainly absorbed by sub-terminal maristematic region of root अब देखो होता क्या है आप लोगों ने कहीं detail वैसे जो किया नहीं है morphology में root के कुछ part होते हैं इसका जो terminal part होता है इस terminal part को बोलते हैं apical maristam या फिर इसको आप बोल सकते हैं maristematic region क्या बोल सकते हैं maristematic region यानि ऐसा region जिसकी cells में capacity है for division division की capacity हो उसको बोलते है maristematic cells और यह maristematic region है इसकी ज़स्ट नीचे वाला जो area होता है इसकी ज़स्ट लोवर साइड का जो area है यह वाला इस area की cells को बोलते हैं elongation region यानि इस area की cell बनती तो apical maristam वाले या maristematic region हों है पर इस area में आके cell length में increment करती है अपनी length को increase करती है तो इसी वज़े से इसको बोलते है elongation region और उसके बाद का यह जो सारा का सारा area है इसको बोलते है maturation region कौन सा area बोलते है maturation region और इसी में आप लोगों को जो root hairs मिलते हैं तो यह इस वज़े से इसके कुछ इससे को आप लोग root hair region भी आप लोग name दे सकते हैं और इस apical maristam के upside में एक cap like structure होती है जिसको बोलते है root cap ठीक है वैसे detail अपने पहले भी कर लिया इस diagram का इसा detail किया था initially water absorption वाले में पर फिर भी एक बार देखें आप लोग तो यह कहरा है कि minerals का absorption जो है mainly किस region से होगा sub terminal maristamatic region देखो maristamatic region तो terminal end पे है और इसके जस नीचे वाला area जो होता है जिसको sub terminal region भी बोल सकते हैं तो उस area से आपके क्या होगा mineral nutrient का absorption होगा उसके बाद यह कहा रहा है कि absorption is in the form of ions यानि जो भी mineral nutrient एब्जोर होँगे वो किस form में एब्जोर होँगे तो उस condition में energies होए वो plant की utilize होने वाली है absorption and conduction of mineral is both apoplastic and simplistic method देखो आप लोगों को कहीं याद आ रहा होगा अभी last plant water relationship में कि apoplast क्या था और simplist क्या था याद करके मैं कमेंट करके बता है apoplast क्या था simplist क्या था चलो आगे conduction of mineral is mainly through xylem और इनका जो conduction होगा यानि जो root में absorption के बाद में mineral nutrient जिन अलग-लग areas के अंदर इनका जो distribution होगा वो distribution कौन से xylem के थूँ होगा कौन से tissue के थूँ होगा तो xylem tissue के थूँ होगा उसके बाद यह कह रहा है कि generally 50 to 60 elements are present in plant body but only 17 elements जो है उनको आप लोग essential element नेम देते है यानि वैसे तो अलग-लग plant body की बात करे तो आपको 60 to 70 या 60 element मिलते हैं बट उन 60 में से 17 elements जो है वो ऐसे हैं जिनको essential element बोलते हैं और each plant body के इंदर अपने को मिलते हैं criteria of essentiality of mineral यानि आप लोगोंने किस base पे कह दिया कि यह mineral element जो है वो plant के लिए essential है जैसे मैंने याँ बोला ना कि 17 essential consider करते हैं 17 को 17 essential क्यों है आपने कैसे decide किया तो उसका criteria क्या है वो अपने discussion करेंगे पहले आप एक बार इसका screenshot जो है वो ले तो इसेंसिलिटी का criteria बताने के लिए यह करा है कि एक साइंटिस्टा Arnon and Stout जो साइंटिस्टा proposed criteria for knowing the essentiality of an element they are यानि कौन-कौन से criteria थे वो Arnon and Stout ने बताये थे पहले है कि the essential elements must be necessary for normal vegetative और reproductive growth it means in deficiency of essential element plant cannot complete its vegetative और reproductive growth यानि mineral nutrients जो है वो plant की normal vegetative growth और reproductive phase आती है तो उस reproductive growth में use होना चाहिए use होता है उस base पे आप लोगों ने कहा कि वो nutrient essential है या नहीं है माल लोग कि इसको nutrient जो है वो plant को नहीं मिला और नहीं मिलने की वज़े से या तो plant की normal growth नहीं हुई या reproductive growth नहीं हुई तो ऐसी condition में आप लोग कह सकते हैं कि वो nutrient जो हो plant के लिए essential था इदी हम वो provide कराते तो plant की growth हो जाती और इदी provide नहीं कराया तो plant की वेजिटेटिव और sexual reproduction जो reproductive growth है वो inhibit हो गए तो आप लोगों ने इस बेस पेस को decide कर दिया second criteria यह advertise का the essential element could not be replaced by another element it means the requirement of essential element must be specific माल लोग एक example लेते हैं कुछ suppose that यह अपने पास plant था इस plant को different different 17 nutrients चाहिए थे इस 17 में से आप लोगों ने का कि सर्वेन element था sodium and second था magnesium अब माल लो कि आप लोगों ने इस magnesium element जो था वो plant को किसी भी एंगल से absorb नहीं हुआ तो simple सी बात है magnesium की deficiency के symptom आप लोगों को इस plant body में मिलने वाले हैं इस magnesium magnesium की deficiency की वज़े से plant में क्या क्रेक्टर होंगी वह अपने को इस plant body में दिख जाएगी और इस magnesium की वज़े से magnesium के ना होने की वज़े से तो ऐसी situation में magnesium आपका essential element नहीं हो सकता कहने का मतलब यदि magnesium की requirement है plant को और magnesium देने पर ही complete हो आप बाहर से calcium या कोई other element दे दे और उससे वो यदि complete हो जाती है उसकी requirement plant की normal growth स्टार्ट हो जाती है तो आप उस element को क्या नहीं बोल सकते essential element नहीं बोल सकते essential element तभी बोलोगे कि इस magnesium को आप other element से replace नहीं कर सके magnesium required है तो सिर्फ magnesium ही होना चाहिए देखो यह लिखावाए the essential element could not be replaced by another element it means the requirement of essential element must be specific specific होनी चाहिए ठीक है तीसरा criteria essential element are directly involved in metabolism of plant body अब सीदिसी बात है कि जब यह metabolism में involved हो रहा था तभी तो प्लांट की reproductive या normal growth इनविट हो रही थी तो यह इसमें involved होना चाहिए तो यह three criteria किसे डिसाइड किये थे Arnan and Stout ने decide किये थे उसके बाद यह कह रहा है कि इन essential elements को आप classify करें तो classification में देखें त non-mineral जो है और दूसरी criteria इसने classify कर रखा है minerals का non-mineral की बात करें तो carbon hydrogen oxygen है और got from water and air यानि ऐसे elements water और air से obtain होते हैं plant को उनको आप कौन से element बोलते हैं उनको बोलते हैं non-element mineral nutrient दूसरे आते है mineral nutrients क्योंकि अपने discussion किसका करेंगे mineral nutrients का तो mineral nutrients में यह कह रहा है कि एक तो आते है micronutrient और दूसरे आते है sorry macronutrient and micronutrient macro वाले में primary है NP के पुछा जाता है exam के अंदर और secondary में आता है calcium magnesium and sulfur और micronutrient में आता है ferrous, nickel, copper, zinc, magneze, molybdenum, chloride और boron यह आपके आते हैं micronutrient के अंदर minerals के अंदर तो यह एक बार आप इसका screenshot लें क्या criteria था फिर अगले वाली slide में discussion करने वाले हैं कि microkin को बोलते हैं, macrokin को बोलेंगे तो एक बार आप इसका screenshot लें थोड़ा सा अब screenshot लें वेटा उसके बाद इन mineral nutrient का classification दे रख है उसके according बात करें तो सबसे पहले है कि according to quantitative requirement यह आरनन ने इसको classify किया था और quantity यानि कितनी quantity में plant body को mineral nutrient required है उसके base पे तो यह किसने लिखा हो था macronutrient या फिर जिनको बोल सकते हैं laser element यह है 9 कितने है total 9 है यानि कौन से macronutrient होगी इसने लेखा है which require in more quantity यानि more quantity में कितना 10 millimol per kilogram या फिर 1 to 10 milligram per liter के हिसाब से यानि इससे ज्यादा जो quantity होगी उनको आप क्या बोलोगे उनको आप बोलोगे macronutrient of dry weight of plant called macronutrient dry weight का मतलब माल लो plant की आपके पास कोई leaf थी उस leaf को आप लोगोंने suppose that leaf का या plant body जो थी वह आपके पास 100 kg थी आप लोगोंने इसको सुखाया तो suppose that इसका weight जो हो ड्राइवेट 10 kg रह गया उस 10 kg में यह कह रहा है कितना होना चाहिए 10 mmol per kg से जादा उना चाहिए मतलब इस में आप लोगों को mineral nutrient 105 mmol मिलके तो आप लोग कह सकते हैं कि सर पर kg में कितना हो गया 10 से जादा हो गया ना क्योंकि 10 kg में इतने हो गया तो 10 से ज्यादा 10.5 मिली मोर पल के जी के हिसाब से हो गया तो इसको आप क्या बोलोगे मैक्रो न्यूट्रियन नेम देंगे इसने कुछ नेम लिखा रखे हैं अब नेम को याद रखने का याद रखना है आप लोगों को लिखना है इंगलीज में देखो ऐसे लिखते हैं चोपन C-H-O-P-N चोपन के साथ यानि 54 के साथ कार जो है उसको मांगना है कार मांग 1,2,3,4,5,6,7,8,9 चोपन के साथ कार मांग आप यूं माल लो कि 54 के साथ 54,054 लेक उसके साथ में आप को साथ लेके जाना है और क्या मांगनी है कार मांगने जाना है किसी है घर पे चोपन के साथ कार मांग इसे मैक्रो वाले याद रह जाएंगे अब जो रिमेनिंग 8 रह गे क्योंकि 9 तो यह आगे 17 में से तो आप बोलोगे से पीछे कितने रहे एट बच गे वह एट सारे किस में आ जाएंगे माइक्रो नुट्रियंट में आ जाएंगे अब मैक्रो वाले आपको याद है तो माइक्रो इजी गॉइंग आइडेंटिफाइ कर लोगे माल लो उसने question में दे दिया कि which element is macro element तो इन में से 9 में से आपको कोई न कोई एक मिल जाएगा तो ये trick लिख के देख ले 9 में से जो हो वो macro में आ जाएगा बाई तास उसने कर दिया कि इस में से माइक्रो वाले को identify करो तो इसका मतलब 9 में से 3 होंगे फिर वन जो होगा वो कौन से में से आएगा माइक्रो वाले में से आएगा तो इस टाइप से आपको identify सिर्फ एक के बेस पे आप identify कर सकते हैं कि आगी इसने को नोड डालके special point लिख रहे हैं कि इन special point को देखें तो इसने लिखा वाया carbon hydrogen oxygen जो है उनको non mineral element बोलते हैं या framework element क्योंकि plant body की formation करने मिज़े cell wall की formation है cell membrane की formation है तो framework work element का काम करते हैं those elements which obtained from water and air are called non mineral element and those which is obtained from soil called mineral element यह बात अपने पीछे भी discussion कर ली थी आगे इसलिक है those elements which are found as component of nucleic acid यानि ऐसे element जो nucleic acid की structure में काम आ रहे हैं आप लोग याद करें कुन से थे cell wall की formation में काम आ रहे हैं या cell membrane की formation में काम आ रहे हैं and stored food substance की form में काम आ रहे हैं उनको क्या बोलते हैं आप framework element बोल रहे हैं nucleic acid में क्या था वही carbon hydrogen oxygen nitrogen phosphorus था इसी टाइप से cell wall में क्या था वही carbohydrate protein प्रोटींज थी लिपिड भी थी cell membrane में भी लिपिड प्रोटीन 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 थे तो यह सारे के stored substance के अंदर food storage जो है carbohydrate की फॉर्म में भी हो सकता है लिपिड की फॉर्म में भी हो सकता है तो सब के अंदर जो काम आए उनको आप क्या बोलते हैं mostly यह आता है carbon hydrogen oxygen nitrogen phosphorus इन elements को आप क्या बोलते हैं इनको framework element भी बोला जाता है आगे इसने लिखा है NPK जिनको critical element एक्जाम में बहुत बार question पूछा गया है critical element जो है वो कौण सा है NPK nitrogen phosphorus and potassium found in less quantity in soil और यह less quantity में होते हैं आप लोगों को पता है आप लोग agriculture में DAP जो है उसको use करते हैं तो DAP जो है वो DAP जो खाद होती है उसके अंदर यही element अपने को जनरली मिलते हैं तो एक बार आप इसका screenshot जो ले थोड़ा सा background dark होने की वज़े से कम दिख रहा होगा नीचे वाला बट फिर भी आप लोग screenshot ले जो को इसके बार लिखावा है कि nitrogen is an unique example of mineral and non-mineral दोनों का ही example इसमें consider करते हैं आप लोग इसमें क्योंकि अपने को पता है nitrogen मिलती atmosphere से है और मिलती किसके तुरू है soil के तुरू तो इसका मतलब दोनों में consider करेंगे calcium magnesium and sulfur जो इनको secondary macronutrient भी बोला जाता है in dry weight of plant carbon is most abundant element but in fresh weight of plant oxygen is most abundant यह जब wet plant होगा तो उसमें पानी के amount जाता होगी मतलब oxygen जाधा है और dry weight के अंदर आपको क्या मिलने वाला है carbon जो है वो ज्यादा मिलने वाला है इसके लावाई यह कह रहा है चोपन यानि CHOPN यानि carbon hydrogen oxygen nitrogen phosphate जो है उनको प्रोटोप्लाजम एक element भी बोल देंगे प्रोटोप्लाजम के main content में यहीं आते हैं आपके इसके अलावा है एच्टु ओ इस मोस्ट अबंडेंट इन और्गेनिक compound इन प्रोटोप्लाजम प्रोटीन इद मोस्ट अबंडेंट और्गेनिक कंपाउंड इन प्रोटोप्लाजम आपको पता है 7-14 परसेंट आप लोगोंने पहले इस बैग्राउंड क्लियर का यह नोट वाले टोपिक का आप लोग स्क्रीनशोट अलग से ले लें अब लें स्क्रीनशोट फिर से आपका फिर यह कह रहा है अपने को माइक्रो नूट्रियंट कौन से होंगे जिनको ट्रेस एलिमेंट भी बोलते हैं क्योंको मैंने बता है था ना मैक्रो वाले एट थे तो रिमेनिंग कौन से आ जाएंगे आपके माइक्रो वाले आ जाएंगे विच रिक्वायर लेस कौन्टिटी कितने से एनिवो टैन मीली मोल पर केजी से या वन टू वन मिली ग्राम पर लिटर से जो कम रिक्वायरड हो उनको क्या बोलोगे आप लोग माइक्रो नूट्रियंट बोलोगे और है कौन-कौन से जैसे एक लास्ट डिस्कवर्ड माइक्रो न्यूट्रियंट है सबसे लास्ट में अभी तक जो डिस्कवरी हुए वो कौन सा हुआ है निकल जो है वो लास्ट डिस्कवर्ड है यानि 17 में से 17 नमबर वाला कौन है निकल है तो एक बार आप इसका कंप्लेट का स्क्रिंशोट लें इसके बाद नोट डालके फिर से कुछ लिखा हुआ है इन जो माइक्रो न्यूट्रियंट थे माइक्रो न्यूट्रियंट जो थे इन माइक्रो न्यूट्रियंट में आप लोग बात करें तो जो जिंक है is an activator of following enzymes देखो एंजाइम वाले topic में आप लोगों नहीं कहीं लिखा वा था एंजाइम एंजाइम एक्टिविटी को बढ़ाने का काम जो हो कर रहे थे तो zinc एक्टिविटी का काम कर रहे है कुन से एंजाइम का कार्बोक्सी पेप्राइडेस का या कार्बोनिक एंजाइम का एलकोलिक डिहाइडेस एंजाइम का और कार्बोक्सी लेस एंजाइम यानि इन एंजाइम की एक्टिविटी को बढ़ाने का काम करता है zinc zinc is also useful in formation of indole acetic acid ये plant growth regulator में discussion करेंगे plant की जो growth को बढ़ाने वाले chemicals होते हैं boron is helpful in germination of pollen grain और pollen tube pollen tube की जैसे pollen grain इस टाइब से होता है तो उस pollen tubes उस pollen grain से pollen tube की formation में helpful है क्वोन आपके boron ये 12 में अपने discussion करेंगे molybdenum required in minimum quantity and also an activator of nitrogenase enzyme nitrogenase enzyme का activator की तरह से काम कोन कर रहा है molybdenum कर रहा है and nitrate reductase इंदो enzyme को activate करने का काम molybdenum कर रहा है according to some scientist F.E. also including macronutrient कुछ scientist कहा है ferrous को किसमें consider करते है macronutrient में consider करते है balancing element में बता रहा है those elements which overcome toxic effect of other elements like calcium, magnesium and potassium are balancing element against mn, nickel, zinc, copper and pb pb not a micronutrient, pb micronutrient नहीं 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 macro में consider करते हैं but specific plant के इंदर अपने को मिलता है तो ऐसे element जो other element के effect को कम करें उनको हम किसमें consider करेंगे उनको आप बोलोगे balancing element में तो एक बार आप इसका screen shoot जो है वो ले लें तो बटा second जो classification है वो था function के according function के according ये करा के essential element can also be grouped into four category कितनी category में divide किया है आप लोग नहीं four category में divide किया है उन 17 element को first essential element act as structural element यनि ऐसे element जो structure में काम आ रहे हैं आप लोगों को पता है तो उसमें काम आने वाले जो element है उनको क्या बोलते हैं आप लोग force जो है वो ATP की form में energy की form में रहता है इसके अलावा एक्टिवेटर और इनिबीटर ऑफ सम एंजाइम यानि ऐसे element जो कुछ element के enzymes के लिए एक्टिवेटर इनिबीटर का काम वर्ग कर रहे हैं जैसे magnesium जो है इस एन एक्टिवेटर फोर बोत राइबूलोज बाई फोस्पेट कार्बोक्सीलेज ऑक्सीजिनेज रुबिसको एंजाइम देखो नेचर में सबसे ज्यादा जो कांट में मिलने वाला एंजाइम है वो कौनशा है रुबिसको है इसका नेम देखो राइबूलोज आर्यू बी राइबूलोज आर्यू को बाई फोस्पेट बी को बी आई एस को कार्बोक्सीलेज सी से और ऑक्सीजिनेज ओको रिपरजेट कर रहा है यानि आर्यू कार्बन वाली सुगर थी किटोन फोम में बाई फोस्पेट यानि उसके कार्बन नमबर वन पे और कार्बन नमबर फाइब फोस्पेट लगा वात है तो उसको कार्बाई फोस्पेट कार्बोक्सीलेज यानि या तो इस राइबूलोज बाई फोस्पेट में या डाइग्र सांीर आपको सेकी नमबर पे केट्ट वोजशन होती है थर्ड पे और इस साइड में था कि फॉर्थ पे और फिफ्ट नमबर पर ये सिच्वेशन थी अब दिख।axis नॉर्मल राइबट लोज है बट इस राइबोलोज के फिफ्ट नमबर पे इस आइडरोजन को रिपलेस करके आपने फॉस्पेट लगा दिया तो इसको बोलेगे राइबोलोज 5 फॉस्पेट क्योंकि 1,2,3,4 फिफ्ट नमबर पे लगावा है और इदर मैं फ़स्ट नमबर वाले इस इस वोश्पेट अब इस कंपाउंड का या तो कार्बउक्सीलेशन करने माला हो तो उक्षिजिनेज एंजायं में इसको बोलते हैं यानि रुविस्क अंधायं इन डियून नेचरका है कर सकता है इसका ब्रेक्डाउन भी कर सकती है ब्लैंसीलेतर बड़न से बताए तो हम को इन दोनों के लिए तो एक्टिवेटर का काम कर रहे है कि एक तो इन जाइंग दूसरा है फॉस्पो इनोल पाइरवेट कार्बोकसलेज प्रको एंजाइम यह भी फॉटोसिंटेसिस वाले में डिसके शन करेंगे इसके लिए और रुबिस को दोनों के यह magnesium की सिका काम कर रहा वेटा एक्टिवेटर का काम कर रहा है जिन्क इज एन एक्टिवेटर फॉर एल्कोहलक डिहाइड्रोजीनेज एंड मॉलीबुड़णम फॉर नाइट्रोजीनेज डियूरिंग नाइट्रोजन मेटाबोलिजम तो ये इसने essential element जो activator या animator की तरह सी गेव करें उसका detail दिया तो एक बार आप इसका screenshot ले ले फॉर्थ category है essential element which control the osmotic concentration of cell यानि ऐसे element जो cell की osmotic concentration को control करने का काम करते हैं कौन से है जैसे potassium play an important role in the opening and closing of stomata अभी आप लोगोंने stomata का जो topic study किया था उसमे potassium का role आप लोगोंने के का role आप लोगोंने study कर लिया होगा और potassium जो है वो stomata को opening closing से rated होगा stomata open होगे तो water loss होगा और stomata open नहीं होगे close रहेंगे तो water loss नहीं होगा potassium जो है role play कर रहा है फिर इसने नो डाल के लिखा हुए beneficial nutrient या element कुण से है some non essential element are useful in higher plant like sodium, silica, cobalt और selenium यह कुछ non essential element है मतलब यह 17 में consider नहीं होते हैं बट फिर भी कुछ plant के अंदर यह use होते हैं जैसे cobalt के लिखा है cobalt helpful in formation of root nodules in leguminous plant यानि यह leguminous plant के अंदर ही मिलता है जो फली वाले plant होते हैं जैसे पी की बात कर लें आप लोग साइसर, एरेटिनम, चने की बात कर लें मूम की विगना, रेडियेटा, विगनो, मूंगा, मूंगो इनके अंदर आप लोगों को यह cobalt जो है वो as a root nodules क्योंकि उनकी roots के अंदर चोटी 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 nodules बनती है जहां nitrogen fixation वाले bacteria मिलते हैं, निफ, rhizobium वगरा मिलते हैं तो उन root nodules formation में काम आता है को न कोबाल्ट, sodium के लिए बात कर रहा है, helpful in controlling of the C4 cycle in halophytes, देखो, C4 cycle जो है, वो आप लोगों को, कौन सा होता है, किस टाइब से होता है, इनमें first जो compound होता है, वो 4 carbon compound oxaloidic acid बनता है, इस बेज़ pathosynthesis में अपने C4 cycle discussion भी करेंगे, और halophytes, यानि जो acidic condition में मिलने वाले जो plants है, उनके अंदर आप लोगों को, ऐसी sodium जो helpful होगा, इसके अलावा, silica जो है, provide mechanical support in grasses, ग्रास जो होते हैं, उनके plant, वैसे तो आपने को पता है, ग्रास इस टाइप से soil के उपर ही ऐसे फैल जाती है पर उनके हलगी फुल की कोई mechanism, mechanical support provide करनी है, तो silica काम में आएगी, इसके अलावा, selenium helpful in synthesis of many amino acids, खुब सारी amino acids आप लोगों ने discussion किये, 20 types of amino acids, उनके synthesis में, उनकी formation में role play करता है, आपका कोन, selenium, तो एक बार आप इसका भी screenshot जो है, वो ले लें, फिर मैं अपने बात जो कल discussion किया था, hydroponics या soilless culture की बात, water culture, aqua culture की बात करेंगे, तो different type of culture, कल की class में हो गए थे, फिर भी environment को read करवा देता हूं, तो देखें, hydroponics या soilless culture क्या था, आप लोगों ने कहा कि, in 1860, Julius Wonsack scientist जो था, a prominent German botanist था, demonstrated for the first time that plant could be grown to maturity in a defined nutrient solution in complete absence of soil, यानि soil नहीं हो, और जो liquid है, उस liquid के अंदर आप लोगों ने different types of nutrients जो प्रोपर्ली डाल रखें, तो ऐसी condition में भी plant grow कर सकता है, इस technique of growing plants in nutrient solution is known as hydroponics, it is a type of soilless culture, यानि इसमें आप soil use नहीं करते हैं, इसलिए soilless culture का एक type है, अभी कल अपने discussion किया था, कि mineral nutrient कौन सा चाहिए, कौन कौन से mineral nutrient होते हैं, इस technique से आप लोगों ने पता भी लगाया था, कि plant को कौन कौन से mineral nutrient essential है, उनका identification भी कर सकते हैं, तो determination of essentiality of element ये कल अपने बता दिया था, फिर determination of deficiency symptom in non-availability और minimum level of particular element, यानि कौन सा element, plant को proper available है या नहीं है, या plant के लिए कौन सा mineral element जो हो, deficient होने की वज़े से plant पे क्या effect पढ़ रहा है, उस सीज़ को चेक कर सकते हैं, determination of toxicity of plant when essential element present in excess quantity, यानि मालोगों को essential element जो excess amount में present है, तो उसका plant body भी क्या toxic effect पढ़ता है, उस इसका भी determination आप hydroponics के तुरू कर सकते हैं, तो इस hydroponics की 3 जो helpful point है, वो आप लोगों को बताए, स्क्रीन्शोट लेट आप इसका, hydroponics related diagram भी दिया हुआ है, देखो इसमें एक funnel लगे होती है, for adding water and nutrient, आप water and nutrient जो 17 essential element है, उनको आप इस side से add कर सकते हो, root के अंदर, यह plant की root है, यह cotton plug से block कर रखा है, और air rating tube, यानि यहाँ से आप air डाल सकते हो, oxygen जो है, वो भी इस nutrient में द और यह सारे के सारी nutrient और air जो है, वो root के पास रहेगी, यानि nutrient का solution है, और plant इस type से proper grow करेगा, यह technique है, आपके, diagram of a typical set of for the nutrient solution culture, इसका भी screenshot लेने, आपके NCRT में है, वैसे ही, इसके बाद कुछ नोड डाल के point लिखे हैं, कि by hydroponics, some vegetables like tomato, seedless cucumber, lettuce are successfully cultivated, यानि इनका आप culture कर सकते हैं, इनकी growth करवा सकते हैं, excess MN may induce deficiency of iron, magnesium and calcium, यानि excess amount में the magnesium use करते हैं, MN use करते हैं, तो वो ferrous magnesium और calcium की deficiency को induce करेगा, due to this deficiency symptom of ferrous magnesium, calcium are developed in excess MN quantity like brown spot are developed on leaf surface, यानि सीधी बात है, कि यदी plant के पास MN जो है, वो हाई amount में होगा, तो आपको उस plant में deficiency किसकी feel होती रहेगी, iron की, magnesium की और calcium की deficiency की symptoms मिलना स्टार्ट हो जाएंगे, deficiency symptoms of high mobile element in plant like nitrogen, phosphate, potassium, magnesium, sulfur, first appear in old part, देखो, mobile element ऐसे element होते हैं, जो plant की, मानलो ये plant body है, अपने पास यहाँ I think दिख रहा होगा आप लोगों को, plant body की ये कोई leaf है, ये कोई दूसरी leaf है, मानलो ये old leaf है, और ये young leaf है, तो ये कह रहा है, कि जैसे ये old leaf मरना स्टार्ट होगी, dead होना स्टार्ट होगी, leaf गिरने की position में होगी, तो इसके जो भी nitrogen है, phosphate है, potassium, magnesium, sulfur है, ये element यहाँ से move करके, और ये young leaf के अंदर पहुंच जाएंगे, तो इसका मतलब, यदि इनकी deficiency मिलेगी, तो किसमें मिलेगी, old part मे है, या young part में, old part के अंदर सबसे पहले deficiency मिलेगी, तो इसमें लिखा हुआ, deficiency symptom of high mobile, highly mobile element, यानि ऐसे mobile element जो move करते है, one part to another part, in plant like nitrogen, phosphate, potassium, magnesium, sulfur, first appear in old part of plant, और आगे लिखा, deficiency symptom of immobile, यानि जो immobile होंगे, उनके सबसे पहले किसमें दिखेंगे, are first appear in young plant parts, young में क्यों दिखेंगे, क्योंकि young तो अभी develop हो रहा है, तो उनके अंदर, वो होंगे नहीं, old वाले के अंदर, present होंगे already, तो old वाले के अंदर, उनके deficiency symptom नहीं दिखते, जो non mobile होते हैं, उनका तो मिलता है, young में, और जो mobile element है, उनकी deficiency symptom का मिलेंगे, old leaf में मिलने वाली है, त इसको film system भी बोलते हैं, plants are grown in a tube, और through placed on a slight incline, a pump circulate a nutrient solution from a reservoir to the elevated end of the tube, देखो किस टाइप से, देखो यहाँ पंप लगावा है, यह nutrient element को इस tube में send करता रहता है, इस pipe के अंदर, इस में एक इस type की pipe लगी हुई है, बेटा, जिसके अंदर इस type से pore बने में है, यह इधर से close है, और इधर यह कह रहा है कि एक reservoir होता है, जहाँ nutrient पड़ा रहता है, nutrient कूप सारा इसे पड़ा है already, इस nutrient में एक pump लगावा है, pump क्या करता है, एक pipe के तुरू nutrient इस side में send कर देगा, और यहाँ इसने plant जो है, उनको लगा रह है को सारे plant, nutrient इधर से आएगा, move करता करता वापिस किसमें आता जाएगा, इसके अंदर आता जाएगा, यहाँ से pump उठाएगा, और इसको move कराते रहेगा, यह system देखो, यहाँ से दिख रहा होगा, यह pump के through water, nutrient इस side से अंदर जा रहे हैं, फिर इसमें plant लगे वे हैं, इनक का screenshot ले, आज के लिए इतना ही करेंगे, next जो class रहेगी, उसमें अपना discussion करेंगे, कि जो 17 element है, उन 17 element का plant body में किस टाइप से तो भी मिलेंगे, plant को कहां से मिलने वाले हैं, plant के इंदर इनके deficiency symptom क्या होंगे, और plant के अंदर इनका use क्या है, यह सारी बाते हैं, इन different 17 element की बात कर करेंगे, तो वो अपने कल की class रहेगे, तो आज के लिए इतना ही, thank you